हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल टेटफेट अकाड़मी में मैं हैं सशी कांतर है और आज की वीडियों हम बात करने में वेले हैं चराने मज़ा सिच्छक बाहली के बारे में जिसमें आप सभी लोग जान रहे हैं कि बिहा सिच्छाविवाग की जो निउज आई है कि डॉकमेंट्स का सत्यापन जो अभी तक वेक्तिकात अस्तर पर या मेरिट लिष्ट के अधार पर किया जा रहा था अब उसमें एक जो है नया मोड आया है और अब जो डॉकमेंट्स का सत्यापन किया जाएगा वो बिहार वोल्ड और डिग्री में जो है ले जाकर के फिजिकली उन डॉकमेंट्स को मिलाया जाएगा और यही काम अधर इस्टेट के अभीरतियों के डॉकमेंट्स के साथ भी किया जाएगा जिसके लिए बिहार इच्छा विवाग जो है इसने यह आदेश दिया है कि परते एक न्यूजर निकाई एक बिसेज दूद को नियुक्त करेगी जिसका काम होगा डॉकमेंट्स का सत्यापन कराना और डॉकमेंट्स सत्यापन कराने बद वो रिपोर्ट लाकर उसको सौबेगी अब बात यह है कि बिहार इच्छा विवाग यह जो कदम उठा रहा है डॉक्मेंट सत्यापन कराने के लिए बिसेज दुद्रों के नियुक्ति कर रहा है तो इससे बहुत सारी चीज़ें जो है क्लियर हो रही है यानि कि चरणे में से चचक बहाली से काफी पड़दे हटने वाले है यह decision अपने आप में खास decision है खास तरिका decision है क्योंकि जब भी कोई काम बेक्ति करता है तो उसका भविष्य वर्तमान और भूतकाल देखके करता है कि यहाँ काम जो हम कर रहे हैं क्या भविष्य के लिए फायदेमंद है या वर्तमान के लिए फायदेमंद है या भूठकाल में भी इसका कुछ असर देखने के लिए मिल सकता है भूठकाल का मतलब यह होता है कि भूठकाल में अगर ऐसा काम हुआ है तो उससे भी जो इनको सीख लेनी चाहिए ती लेकिन अभी तक कोई सीख लिया नहीं गया है बूद काल में भी इसका कुछ असर देखने के लिए मिल सकता है बूद काल का मतलब यह होता है कि बूद काल में अगर ऐसा काम हुआ है कि नहीं हुआ है तो उससे भी इनको सीख लेनी चाहिए थी लेकिन अभी तक ऐसा कोई सीख लिया नहीं गया है क्योंकि भूत काल में डॉक्मेंट सत्यापन का काम तो हुआ ही नहीं था इसलिए आप देख रहे हैं कि पूर निवेट सिचकों के फाइल फोल्डर गायब है तो उनसे भी सीख नहीं लिए लेकिन फिलहाल बिहार सिचावियाग ने कदम बढ़ा दिया है एक सिखेंस में अगर कोई काम होता है तो अच्छा रहता है लेकिन बिहार सिचावियाग इससे मूँ मोड़ रहा है या जयानबूच के अन्यान कर रहा है या ये बाते उसकी दिमाग में नहीं आ रही हैं जो मैं आपको इस वीडियों बताने वाला हूँ तो जो भी सिचा कर वैरती जो हमाई चैनल को सबस्राइब कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर मुखने बीचारी भी रखते हैं सब्सराइब कर सकते हैं चैनल को सबस्राइब करने के लिए आपको क्लिक करने होग है पर अलग पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे वीडियो की न्युन्टिफेकेशन मिले आएंगे तो आईये सुर्ट करते हैं अपना आज का वीडियो और इस वीडियो का टॉपिक है कि क्या आप यहाँ सिच्छेवाग 6.44 बहाली के प्रक्रिया में अभी तक जो भी काम कर रहा है वो सही कर रहा है कश्रम की गये फर्स्ट चरण की बहाली होई है, सेकेंड फेस की बहाली होई है और 1100 नियोजन निकाईों में गहाब बहाली होना बाकी है जिसका अभी भी कोई नोटिफेकेशन आया नहीं है क्योंकि वो राज निर्वाचन आयोक्यों पर डिपेंड करता है क्यों परमिशन देगा की नहीं देगा यह तो एक क्रम हो गया कि हाँ यहां तक सब कुछ सही है जिन अभ्यरतियों का चैन सुची जारी गया था उसको दुबारा से संसुरित करके जारी किया गया है और जो लोगों का चैन सुची में अभी भी मिस्टेक है तो अपने नियोजा निकाई में संपत करके एक अप्लिकेशन देके अपने अंकों को सही करवा सकते हैं जो उनके डॉक्मेंट्स के अमसार हैं बसरते की आवेदन में भी वही डाटा लिखा गया हो तो जिलने उनने नहीं कराई वो लोग करा सकते हैं तो यह दूसरा इस्टिप था यहां तक भी काम सही हुआ इसके बाद जो है डॉक्मेंट्स सत्यापन की बात आई तो डॉक्मेंट्स सत्यापन का काम चल रहा था और यहां नियोजा निकाई के अस्तर पे चल ला था अभी तक जो है सिच्छा विभाग ने बिहार बोर्ड से या इन्वर्सिटीज से या टीचर टेंडिंग जो कॉलेजेस होते हैं वहां से डिग्री की जाच नहीं कराई थी या प्रमाण पत्रों की जाच नहीं कराई थी सीटेट में सीवेसी को बेज़े जाएंगे और विहार टेट कराने अले विहार बोर्ड को बेज़े जाएंगे और फिजिकली उनकी जाच कराई जाएगी जिसके लिए भी से इस्तूतों का नियुक्त किया जाएगा अब बात उठती है कि ये प्रोसेस कितना सही है कितना गलत है आपको जब डॉक्मेंट सत्यापन कराना है तो आप एक ही काम को दो बार क्यों करेंगे आपको चाहिए था कि पहले छटा च्रण की जो बहाली प्रक्रिया थी उसको पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेते आपको जितने चरण की काउंसलिंग करानी थी उसको आप करा लेते फर्स्ट फेस की करा लेते, सेकेंड फेस की करा लेते जो ग्यारा सो नियुजर निकाईयों की जो भी काउंसलिंग होनी बाकी है उसको भी कराना चाहिए था उसके बाद सारे अभियरतियों के जो डॉक्मेंट्स जो है ले करके तब आप विसेश दूत की न्यूक्ति करते तो ये ज़रा अच्छा रहता अब आपने पहले विसेश दूत की न्यूक्ति कर दी है और आपकी अभी आधी काउंसलिंग बाकी पड़ी है सीटे खाली पड़ी है अभियरति बचे हुए है उनको पता ही नहीं है कि काउंसलिंग आगे होनी है कि नहीं होनी है तो 1100 निकाईों में भी कांसलिंग हो जाती तो उनके भी डॉक्मेंट्स आ जाते निकाईों में और एक साथ विसेश दूत की निकाईों में और एक साथ ले जाते तो एक साथ सारा काम हो जाता अब यह होगा कि आधी counseling हुई है तो अभी आधे documents लेके हो जाके सत्यापन कराएंगे अपना time waste करेंगे और फिर जब 1100 निकाई हों कि counseling होगी तो फिर उना ब्यारतियों को लिटका गया रखा जाएगा उनके documents फिर उसके लिए भी सिस्दूत की नियुक्ति की जाएगी तो बिहार सिच्चा विवाग को हर काम सोज समझ के करना चाहिए एक सिकेंस में करना चाहिए इससे समय बरबाद हो रहा है और अभीयरतियों को समय खास पर से बरबाद हो रहा है क्योंकि इस इच्चा विवाग को बरबाद नहीं हो रहा है लेकिन अभीयरतियों के यहां टाइम वेस्टेज हो रहा है उनको economical loss हो रहा है उनकी age गट रही है बहुत सारी problems उनको आ रहे है क्योंकि उनके documents भी जमा है तो बिहास इच्चा विवाग को चाहिए था कि पहले फूरी counseling process तो complete करा लें और declare कर देते कि हाँ आप छटा चलन का process बंद हो गया है और अब documents का सत्यापन की यह लगा है करना यह चाहिए था लेकिन उन्होंने उल्टा कर दिया इन्होंने एक-दो चर्म की counseling complete कर यह document सत्यापन काम सुरू कर दिया विल्कुल गलत किया ऐसा नहीं करना चाहिए था पहले counseling complete करना ही चाहिए था उसके बाद document का सत्यापन होना चाहिए था ताकि लोगों को यह confirm हो जाता कि हाँ document सत्यापन बंदोकरी मिल जाएगी लेकिन अब तो question यह लगने लगा है कि बिहास इच्छा विवाग काई न कहीं चीजों को लटका रहा है इतने दिन हो गए first phase और second phase की counseling complete हुए अब जो action लिया गया है उससे यह पता चलता है कि अभी जो document सत्यापन किया जा रहा था वो जो है अपने अस्तर पे नियोजनिकाई के कमचारी कर रहे थे अपने दिमाग का इस्तमाल कर रहे थे उसमें अभी तक कोई जो है कोई board उगरा सामिल ने था कोई सत्यापन नहीं की जा रहा था यह तो मैंने एक वीडियो बना के डाला था कि document का सत्यापन board से और university से कराया जा तो हो सकता हो तो यह उनको समझ में हो कि हाँ यह भी काम करना चाहिए काम तो करना चाहिए काम सही है लेकिन इतना लेट इतना लेट यह decision क्यों लिया गया counseling जब आपने first phase second phase की complete कर ली थे तभी आपको यह decision और लेटर जारी करना चाहिए था कि जहाँ विसेजदित की न्युक्ति करके officially कराया जाए वैसे तो नियम नहीं है क्योंकि नौकरी लगने के बाद ही जो है documents को सत्यापन होता है joining letter मिलने के बाद होता है तो यह भी एक अच्छा काम होसाथा था या फिर आप मूल प्रमापत्रों से जो है जो फोटो कॉपी था उसको सत्यापित कर लेते और मूल प्रमापत्रों उनको वापस कर देते तो अपना आगे का काम करते दूसरी जहा सत्यापन कराया जाएगा तो मुझे पूरी उमीद है कि इसमें काफी समय लगने वाला है अगर ज्वाइनिंग लेटर देना चाहिए तो दे सकता है और ज्वाइनिंग के बाद भी जाच हो सकती है और एक चीज और करनी चाहिए अभी तक जो फर्जी डॉक्मेंट से उनको जो बिहार्टेट या सीटेट का है उसके पिज़े जो है सेलेक्टेट की मौर लगा देनी चाहिए थी और अब मैं फिर कहराँ हूँ कि जितने भी फर्जी सर्टिविकेट पकड़ा रहे हैं उनसब के पीछे रिजेक्षन की जो है मौर लगा देनी चाहिए कि रिजेक्टे मरें करें ताकि सिच्छा कभीयरतियों को टाइम लॉस हो रहा है वो लॉस ना हो और इससे बहुत बढ़ा नुकसान होता है का उनका मनोबल कहना था अगर वीडियो आपको पसना है तो वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करना न अभूलिएगा तो जल्दी मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ नहीं तब तक लिए इजाज़त दीजिए धान्यवाद